exam hunter YouTube channel के साथ साथ आपको EXAM हंटर का टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। सारे अपडेट्स, सारे नोटिफिकेशन, उसके साथ साथ मॉडल आंसर, क्विज वगैरह सारे इसी चैनल पर करवाया जाता है। तो इसको आप ज्वाइन कर लीजिए। हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया रहता है, उस पर आप सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं या टेलीग्राम पर जाके आप सर्च कर कीजिए bpsc examhunter और उसको ज्वाइन कर लीजिए।
Hello guys, welcome to exam hunter. दोस्तों, जो सामने आपको क्वेश्चन दिख रहा है ये bpsc सिक्सटी फोर्थ में पूछा गया है, ठीक है। अब क्वेश्चन है गवर्नर पर। गवर्नर राज्यपाल एक ऐसा टॉपिक है दोस्तों जिसको हर साल चांसेस रहता है पूछने का। जब अब सड़सठवां में क्यों चांसेस बन जाता है, क्योंकि अगर आप देखोगे तो पैंसठवां में प्रेसिडेंट पर पूछ दिया था, तो ये रोटेट होते रहता है। तो क्वेश्चन ये जब पूछा गया था ना, तो क्वेश्चन पूछने के बाद bpsc इस क्वेश्चन के लिए माफ़ी भी मांगी थी, क्योंकि इसमें बोल दिया है कि राज्यपाल केवल एक कठपुतली है, जिसके कारण माफ़ी मांगा गया था, लेकिन क्वेश्चन डिलीट हुआ नहीं था। तो क्वेश्चन क्या है कि जो गवर्नर है उसकी जो भूमिका है हमारे राज्य में उसको बताना है, लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि क्रिटिकली एनालाइज करना है। इस ये जो वर्ड है ना, वर्ड का खेल है इसमें, इसको ध्यान दीजिएगा। तो अगर हम क्वेश्चन के डिमांड को देखें, ये हमारा पेड ग्रुप का कॉपी है जिसको हम लोग बता रहे हैं कि किस तरह से लिखोगे तो अच्छे नंबर आएगा। तो अगर आप क्वेश्चन के डिमांड को देखोगे तो पहला डिमांड बोल रहा है दोस्तों कि जो गवर्नर का रो-, रोल है ना इंडियन स्टेट में, भार-, भारत के जो राज्य में, उसको बताना है। कैसे बताना है? आलोच-, आलोचनात्मक बताना है, मतलब आपको उसका फ़ायदा बताना है और घाटा बताना है। सेकेंड डिमांड बोल रहा है ना कि बिहार के जो, बिहार के संदर्भ में बताना है, ठीक है। थर्ड, क्या वह केवल कठपुतली है। Three demand of the question, तीन डिमांड है क्वेश्चन का, ठीक है। अब देखो, अब इसको लिखेंगे कैसे, लिखेंगे कैसे। तो पहला आप क्या लिखोगे, परिचय लिखोगे। परिचय में कैसे लिख सकते हो, परिचय में आप दो तरीके के परिचय हम लिख सकते हैं। एक परिचय होता है दोस्तों कि जस्ट लाइक समझो कि एक बच्चा लिख रहा है कि इस, इस अनुच्छेद के अंदर भारत के जो गवर्नर है, जो गवर्नर नियुक्त होता है उसको कौन करता है, ये करता है, वो हो गया। और एक जो परिचय होगा, एक जो इंट्रोडक्शन होगा, उसमें ये हो सकता है कि गवर्नमेंट क्या है ना कि it's act as a bridge between centre and state. तो कहने का मतलब क्या है कि इंट्रोडक्शन का भी अलग-अलग तरीके होते हैं और बढ़िया तरीके से इंट्रोडक्शन लिखोगे तो अच्छे नंबर मिलेगा, ठीक है। अब सामने कॉपी देखो, सामने वाले ने अच्छा लिखा है। अब इस क्वेश्चन को कैसे हम लोग डील करेंगे, तो पहला आपको लिखना होगा परिचय, ठीक है। सेकंड लिखना होगा कि इसका पॉजिटिव और नेगेटिव, ठीक है, पॉजिटिव और नेगेटिव लिखना होगा। उसके बाद हम लोग क्या लिखेंगे, उसके बाद हम लोग इसका एग्जाम्पल लिखेंगे। जो नेगेटिव में अगर देखा जाए तो एग्जाम्पल में, एग्जाम्पल में अभी क्या हुआ था, उत्तराखंड केसेस हुआ, अरुणाचल प्रदेश केसेस हुआ, राजस्थान केसेस हुआ, ठीक है। उसके बाद महाराष्ट्र केसेस हुआ जिसमें गवर्नर का रोल विवाद में आया था, केरला में आया था हाल में ही, कर्नाटका में आया था, ठीक है ना। तो ये सब हमें एग्जाम्पल देना है।
ठीक है। अब उसके बाद बिहार के संदर्भ में बताना है, तो बिहार में कौन-कौन से डिस्प्यूट हुए उसके बारे में बताना है, और लास्ट में बत-, बताना है कि क्या वो कठपुतली है, तो गवर्नर कठपुतली तो है नहीं, तो हम गवर्नर के जो पोस्ट है उसका रेलिवेंस क्या है उसको बताना है, उसके बाद हम कंक्लूजन करेंगे, ठीक है। तो एक क्वेश्चन का मेन डिमांड है। और आपको बता दूं कि इस क्वेश्चन में बहुत ही कम नंबर उठा था बच्चों का। आरटीआई की कॉपी मैंने डाला है अपने चैनल पर, कारण यही है कि क्वेश्चन को समझ नहीं पाए, ठीक है। तो सामने जो बच्चा लिखा है ना, इसको देखिए, इसका इंट्रोडक्शन सही है। अब देखो, अब इ-, इन्होंने बहुत सारे केसेस को डाल दिया है, आ, केसेस को डाला है, आ, जगदम्बा पाल बना भारत ऑफ इंडिया, अरुणाचल प्रदेश। तो हमेशा लिखे कि जब भी एग्जाम्पल आप दे रहे हैं ना वो करंट का हो, पुराना एग्जाम्पल देने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। अब देखो, अब इनकी जो राज्यपाल की कार्य, देखो अब इसका कोई रेलिवेंस नहीं है। अगर आप देखोगे, अगर आप देखोगे तो क्वेश्चन के डिमांड में इसका कोई रेलिवेंस नहीं है, ठीक है। तो इसको लिखने से कोई फ़ायदा नहीं है, यहीं पर बच्चे गलती करते हैं। तो देखो अब यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, इनको रिकमेंडेशन क्या मिला है कि आ, चलो कोई नहीं, आपने अच्छा अटेम्प्ट किया, अटेम्प्ट किया दैट इज़ गुड, लेकिन आपने क्वेश्चन के डिमांड को समझा नहीं। आपको क्या करना है, सबसे पहले इंट्रोडक्शन बताना है कि राज्यपाल का इंट्रोडक्शन दीजिए कि क्या करता है, एक संबंध बनाता है किसके बीच में, सेंटर और स्टेट के बीच में। अगर सेंटर को कोई दिक्कत हुआ तो स्टेट के पास मैसेज पहुंचाएगा, मैसेज स्टेट के पास कोई दिक्कत हुआ तो सेंटर के पास पहुंचाएगा। इस तरह से हमें थोड़ा फिलोसफिकल टाइप का है ना इंट्रो डालना है। उसके बाद हमें डालना है कि गवर्नमेंट के पोस्ट का फ़ायदा क्या होता है, ना कि गवर्नमेंट के पावर्स को। बहुत सारे इसमें पावर्स बताए हैं, क्योंकि पावर्स तो पूछा ही नहीं है, तो हमको क्या बताना है इसमें पॉजिटिव एंड नेगेटिव इम्पैक्ट बताना है, ठीक है। जब हम पॉजिटिव और नेगेटिव इम्पैक्ट बताएंगे तो हम साथ में ये भी बताएंगे कि किस तरह से जो गवर्नर है, राज्यपाल है, अपने पोस्ट का मिसयूज करता है। उसमें हम लोग किसका एग्जाम्पल देंगे, अरुणाचल प्रदेश का एग्जाम्पल देंगे, जिसमें सुप्रीम कोर्ट भी लताड़ा था अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर को। उसके बाद हम देंगे उत्तराखंड में। उत्तराखंड में क्या हुआ था दोस्तों कि टेस्ट जो फ्लोर में जो टेस्ट करते हैं ना, मेजोरिटी का जो टेस्ट होता है फ्लोर टेस्ट, उसमें गवर्नर मना कर रहा था। कर्नाटका का देंगे, महाराष्ट्र का देंगे, राजस्थान का देंगे, ऐसे हम एग्जाम्पल देंगे। उसके बाद हम आएंगे बिहार वाले मैटर पर, ठीक है। तो बिहार वाले मैटर पर क्या होता है ना दोस्तों कि बिहार में दो तीन केस हम देंगे जो विवाद में रहा था। पहला अगर आप देखोगे तो एक एस आर बोम्मई केस आया था, उससे पहले ऑर्डिनेंस राज होते थे और इसके कारण बिहार में बहुत सारे ऑर्डिनेंस लाया गया और लेजिस्लेचर को बाईपास करके, तो उसका एग्जाम्पल देंगे। उसके बाद सेकंड बिहार में हम एग्जाम्पल देंगे बूटा सिंह का, ठीक है ना, 2005 में जो डिस्प्यूट हुआ था उसका एग्जाम्पल देंगे। थर्ड एग्जाम्पल आप दे सकते हो बिहार में महागठबंधन का, जब आरजेडी और ज-, जदयू नीतीश बाबू का जो सरकार मिल के सरकार बनाई थी, उस समय जब जदयू ने आरजेडी से अलग हुआ तो संविधान में प्रोविज़न है कि जिसका ज़्यादा सीट है ना सबसे पहले राज्यपाल उसको अप्रोच करता है सरकार बनाने का। तो जब जदयू अलग हुई ना तो सबसे ज़्यादा सीट था आरजेडी के पास, तो अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन का जो प्रोविज़न है राज्यपाल को बोलना चाहिए जब आरजेडी को सरकार बनाने के लिए, लेकिन जब बोलने के समय आया तो राज्यपाल बीमार पड़ गया। तो ऐसे कुछ केसेज हम डाल सकते हैं। उसके बाद अब रेलिवेंस बताइए कि क्या रेलिवेंस है, वो कठपुतली नहीं है, क्या रेलिवेंस है, जिसमें आप कुछ रिकमेंडेशन डाल सकते हैं और लास्ट में वे फॉरवर्ड बता के आप इसको कंक्लूड कर दीजिए। तो इनको बारह नंबर मिला, that is very low, ठीक है। अब आइए एक इंग्लिश कॉपी देखते हैं। इनका इंट्रो बहुत बढ़िया है, ठीक है। अब यहाँ पर इन्होंने थोड़ा बहुत क्वेश्चन को समझा है, क्वेश्चन को थोड़ा बहुत समझा है। इन्होंने बताया है कि जो गवर्नर है उसका क्या रिलेशन, क्या मतलब इशू है, जिसमें अगर आप देखोगे तो 163 आर्टिकल है, ये सबसे डिस्प्यूट है। इस आर्टिकल के थ्रू क्या होता है ना कि दोस्तों कि राज्यपाल को एक डिस्क्रिशनरी पावर देता है, जिसका राज्यपाल बहुत ही यूज करता है, मिस यूज करता है, ठीक है। तो इशू क्या क्या है, तो इशू में इन्होंने क्या लिखा है कि abuse of power by the centre, स्वाभाविक सी बात है। एग्जाम्पल में आप क्या डाल सकते हो, रिसेंट एग्जाम्पल में इन्होंने वेस्ट बंगाल डाला है, इसके अलावा और भी एग्जाम्पल डाल सकते हैं, जैसे उत्तराखंड हो गया, अरुणाचल हो गया, राजस्थान हो गया। तो जितने आप करेंट से लिंक करोगे, ठीक है ना, उतना ही आपको नंबर फेच होगा, जितना ज़्यादा करंट डालो। बायस्ड आइडियोलॉजी, सपोज करो कि कोई कांग्रेस की सरकार है, वहाँ पर कोई गवर्नर बीजेपी का जो आइडियोलॉजी है, राइट विंग्स का आइडियोलॉजी है, उसका चला गया, तो दोनों में मतभेद होगा ही। एग्जाम्पल में आप देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद और क्या डिस्प्यूट इन्होंने डाला है, इस इनका थोड़ा बहुत बढ़िया लगा है आंसर, ठीक है ना। अब क्या होता है कि गवर्नर का एक पोस्ट है ना, एक पॉलिटिकल पार्टीज में कोई नेता हार गया है ना, तो उसको डाल दिया जाता है, ठीक है ना, तो वो भी एक डिस्प्यूट बन जाता है, ठीक है। और पपेट रूलर्स मतलब क्या है कि <clears throat> act वो क्या करता है कि सेंटर के इशारों पर नाचता है, इसलिए बोला गया है ना कि just like a agent of the centre, ठीक है। अब क्या है कि इसमें और हमेशा विवाद देखा जाएगा कि contradiction between CM and governor, ये सब जो होता है, ठीक है। अब इनके में क्या है ना कि इन्होंने एक एस्पेक्ट को कवर किया है, एक गवर्नर के नेगेटिव और पॉजिटिव तो बता दिए हैं, लेकिन बिहार वाला मैटर को मिस कर दिए हैं, क्योंकि बिहार वाला मैटर देखोगे ना तो that is very difficult to find, अब बहुत ही मुश्किल होता है। तो मैंने क्या बताया, तो बिहार वाले में ऑर्डिनेंस राज लिख सकते हैं, जो हम लोग मॉडल आंसर में प्रोवाइड करते हैं। उसके बाद आप क्या लिख सकते हैं, बूटा सिंह वाला एग्जाम्पल दे सकते हैं, महागठबंधन वाला एग्जाम दे, एग्जाम्पल दे सकते हैं। जो आप बिहार के राजनीति को, बिहार के पॉलिटिकल प्रोसेस को आप फॉलो करेंगे ना, तो बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल है जिसको आप दे सकते हैं, ठीक है। और इन्होंने क्या किया है कि करेंट एग्जाम्पल डाला नहीं है, जो करेंट एग्जाम्पल जो इशूज़ थे, जैसे राजस्थान का, महाराष्ट्र का, कर्नाटका का बथेरे हैं, उसको डाल सकते थे। और सबसे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना, 163 आर्टिकल जो अनुच्छेद है, जो पॉइंट हमेशा डिस्प्यूट में रहता है, डिस्क्रिशनरी पावर देता है, इसको थोड़ा पढ़िएगा आप। आपके पास जो बेयर एक्ट होगा या लक्ष्मीकांत होगा, उसमें अनुच्छेद एक पढ़िएगा कि कहता क्या है, तब समझ में आएगा कि गवर्नर के पास पावर जाता है और गवर्नर इसको कैसे मिसयूज करता है, ठीक है दोस्तों।
अब देखिए, अब एक और देखिए, इन्होंने क्या किया है कि इनका इंट्रो बहुत अच्छा है, लेकिन इन्होंने राज्यपाल के पावर को लिख दिया है, कार्यकारी, विधायक, वित्तीय, न्यायिक, इसका कोई लेना देना नहीं है एग्जाम से, ठीक है। ऐसे लिखोगे तो नंबर नहीं देगा। और इनको एक्सप्लेन भी किया है, तो वही बोला गया है कि please understand the demand of question. अगर आरटीआई में देखोगे तो बहुत ही कम नंबर मिले हैं ऐसे क्वेश्चन पर, ठीक है। इनकम्प्लीट है, इनकम्प्लीट आंसर है। अब इनको क्या रिकमेंडेशन मिला है हमारे इवेलुएशन से कि इसको लिखना कैसे है, इंट्रो डालिए, पॉजिटिव एंड नेगेटिव इम्पैक्ट डालिए, उसके बाद एग्जाम्पल डालिए, ठीक है, उसके बाद बिहार वाला कंटेंट डालिए, उसके बाद आपको रेलिवेंस डालना है कि पपेट नहीं है, कठपुतली नहीं है, उसके बाद वे फॉरवर्ड डालना है, देन कंक्लूजन डालिए। तो ऐसे आप लिखिएगा ना, जो स्ट्रक्चर जो हम लोग बताते हैं, तो इससे आपको बहुत ही बढ़िया नंबर मिलेगा, ठीक है। तो इनको बहुत ही कम नंबर, दस नंबर मिला, दैट इज़ बहुत ही इनफ है, वो भी नहीं मिलना चाहिए था। अब देखिए एक और क्वेश्चन, एक और कॉपी है, इनका इंट्रोडक्शन अच्छा है, लेकिन उन्होंने क्या किया है कि वही सेम है, पावर एक्सप्लेन कर दिया है कि भैया हम लिखेंगे वही जो हमको आता है, क्वेश्चन कुछ भी पूछ ले, ये डिमांड है ही नहीं, ये डिमांड है ही नहीं, इसका कोई आवश्यकता नहीं है लिखना, ठीक है। सब देखो बोगस पॉइंट है सब, ठीक है। अब इन्हों, इन्होंने देखो इनको क्या मिला है, अच्छा अटेम्प्ट किया है आपने, स्पेशली बिहार वाला मैटर, इन्होंने बिहार वाला मैटर भी डाला है, आर्टिकल 163 भी डाला है, पर as per the demand of the question, question में गवर्नर का पावर नहीं पूछा है जो आपने डाला है। इन्होंने क्या करा है कि पावर डाल दिया जो पूछा ही नहीं है। इसमें आपको पॉजिटिव और नेगेटिव इम्पैक्ट बताना है और आपको करंट वाला एग्जाम्पल देना है। उसके बाद बिहार वाला मैटर डाल के आपको वे फॉरवर्ड और साथ ही साथ रेलिवेंस बता देना है, तो आपका ख़त्म हो जाएगा। समझ रहे हैं? अब एक और क्वेश्चन देखते हैं, एक और देखते हैं, इन्होंने भी वही देखा है, इन्होंने भी वही पूछा है, बताया है नॉट रिक्वायर्ड, ठीक है। गिव मोर एग्जाम्पल, देखो अब राज्यपाल का काल किस, इसकी ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर हो गया। तो यहाँ तक आपको तीन चार कॉपी दिखा दिया हूँ आपको कि करना क्या है। अब ध्यान से सुनिए कि आपको कैसे लिखना है। फर्स्ट में आप क्या लिखेगा, इंट्रो लिखिएगा, परिचय। सेकंड में क्या लिखिएगा, उनका पॉजिटिव इम्पैक्ट लिखिएगा। थर्ड में क्या लिखिएगा, नेगेटिव इम्पैक्ट, नेगेटिव इम्पैक्ट लिखिएगा। और नेगेटिव इम्पैक्ट में आपको क्या रखना है, करंट वाला एग्जाम्पल देना है। उसके बाद आप क्या कीजिएगा, उसके बाद बिहार वाला मैटर दीजिएगा। उसके बाद क्या कीजिएगा, उसके बाद रिलीवेंस दीजिएगा कि भाई ये कठपुतली नहीं है, इसका फ़ायदा क्या है, रिलीवेंस बताइए उसमें। उसके बाद लास्ट में वे फॉरवर्ड और कंक्लूजन बता दीजिए। तो ये सब क्या है ना दोस्तों कि एक स्ट्रक्चर है जिससे को आपको अच्छा नंबर मिलेगा। तो आई होप यहाँ तक समझ में आया होगा। फिर मिलेंगे अगले कॉपी के साथ। इसमें क्या करके बिहार के bpsc के जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए ना, उसको हम लोग डील करेंगे। तो इस चैनल को देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।